Hello dear students, Pankaj education point में आपका स्वागत है। आज मैं Class 11 के इंग्लिश का first chapter The Portrait Of A Lady का पार्ट 2 लेकर के आया हूँ। इससे पहले मैं इसका पार्ट 1 बना चुका हूँ। जिन लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहाँ से देख सकते हैं। तो आइए आज उससे आगे शुरू करते हैं। My grandmother always went to school with me because the school was attached to the temple. यहाँ पर लेखक ने यह बताया है कि मेरी दादी माँ हमेशा मेरे साथ स्कूल जाती थी क्योंकि स्कूल मंदिर के पास ही था। The priest taught us the alphabet and the morning prayer. यहाँ पर जो वर्ड लिखा है प्रीस्ट, प्रीस्ट का मतलब होता है पुजारी, अल्फ़ाबेट वर्णमाला और मॉर्निंग प्रेयर मतलब प्रातःकालीन प्रार्थना। The priest taught us the alphabet, पुजारी हमको वर्णमाला सिखाते थे, एंड द मॉर्निंग प्रेयर प्रातःकालीन प्रार्थना सिखाते थे। While the children sat in rows on either side of the veranda singing the alphabet और the prayer in the chorus. यहाँ पर ध्यान देंगे, यहाँ पर लेखक ये कह रहा है कि जब बच्चे बरामदा में दोनों तरफ बैठकर वर्णमाला या प्रातःकालीन जो प्रार्थना एक साथ गाया करते थे, कोरस मतलब सहगान, एक साथ एक साथ गाया करते थे, तो my grandmother sat inside reading the scriptures. Scriptures मतलब होता है शास्त्र या धार्मिक ग्रंथ। तो मेरी दादी माँ अंदर बैठ करके धार्मिक ग्रंथ को पढ़ती थी। When we had both finished, जब हम दोनों लोगों का कार्य समाप्त हो जाता था, we could walk back together, हम लोग घर वापस चल देते थे। This time the village dogs would meet us at the temple. इस समय जो गांव के कुत्ते थे वो हमको मंदिर के दरवाजे पर मिलते थे। They followed us to our home growling and fighting with each other for the chapatis we threw to them. यहाँ पर ग्रोलिंग का मतलब गुर्राना है, फाइटिंग का मतलब झगड़ा करना है, ईच अदर मतलब एक दूसरे से। They followed us to our home growling and fighting with each other for the chapatis we threw them. जो चपाती हम उनके आगे फेंकते थे उनके लिए वे एक दूसरे से लड़ाई करते हुए, गुर्राते हुए हमारे घर तक हमारे पीछे पीछे आते थे। When my when my parents were comfortably settled in the city, जब मेरे माता पिता आराम से शहर में सेटल हो गए, दे सेंट फॉर अस, उन्होंने हमें बुला लिया। That was a turning point in our friendship. यहाँ पर टर्निंग पॉइंट, टर्निंग पॉइंट मोड़ कह सकते हैं, यह हमारी मित्रता में एक टर्निंग पॉइंट था, एक मोड़ था। Although we share the same room, यद्यप हम एक ही कमरे में रहते थे, my grandmother no longer came to school with me, अब मेरी दादी माँ मेरे साथ स्कूल नहीं जाती थी।
I used to go to an English school in a motor bus. मैं एक अंग्रेजी के स्कूल को मोटर बस से मतलब बस से जाया करता था। There were no dogs in the street, तो वहाँ गलियों में कुत्ते नहीं थे। And she took to feeding sparrows in the courtyard of our city house. तब मेरी दादी माँ शहर के घर के आंगन में, स्पैरोज मतलब होता है गौरैया, यहाँ स्पैरोज का मतलब गौरैया होता है, लेकिन यहाँ पर स्पैरो मतलब चिड़िया से, मतलब मेरी दादी माँ आंगन में बैठकर चिड़ियों को खिलाया करती थी। As the years rolled by we saw less of each other. जो जो वर्ष बीतते गए हम एक दूसरे से बहुत कम मिलते थे। For some time she continue to wake me up and get me ready for school. कुछ समय तक उन्होंने मुझे जगाया और स्कूल के लिए मुझे तैयार किया। When I came back she would ask me, जब मैं स्कूल से वापस आता था वह मुझसे पूछती थी, पूछा करती थी, what the teacher had taught me, कि अध्यापक ने मुझे क्या पढ़ाया है। I would tell her English words and little things of western science and learning. मैं उनको अंग्रेजी के शब्द, पश्चिमी ज्ञान और विज्ञान की कुछ बातें, the law of gravity, गुरुत्व का नियम, आर्किमिडीज प्रिंसिपल, आर्किमिडीज का सिद्धांत, the world being round etcetera, मतलब संसार के गोल होने के बारे में बताता था। यहाँ पर ध्यान रखिए कि वर्ल्ड लिख गया है, यहाँ पर होना चाहिए वर्ल्ड, संसार, ये ध्यान, world being round etcetera. This made her unhappy, इससे वो दुखी हो जाती थी। She could not help me with my lessons, तो वह मेरे लेसन में मेरी सहायता नहीं कर सकती थी। She did not believe in the things they taught at the English school, मतलब मुझे जो इंग्लिश स्कूल में पढ़ाया जाता था उस पर वो विश्वास नहीं करती थी। And she distressed that there was no teaching about God and scriptures, वह इस बात से परेशान थी कि वहाँ पर भगवान के बारे में, ईश्वर के बारे में और धार्मिक ग्रंथों के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ाया जाता है। One day I announce that we were giving, we were being given music lessons. एक दिन मैंने उनको बताया कि हमें संगीत सिखाया जा रहा है। She was very disturb, वह बहुत परेशान हो गई। To her music had lewd associations. यहाँ पर जो वर्ड ल्यूड है इसका मतलब होता है अशोभनीय। उनके लिए संगीत अशोभनीय चीज़ों से था। It was the monopoly of harlots and beggars and not meant for gentle folk. अब यहाँ पर देखिए जो लिखा है मोनोपोली, इसका मतलब होता है एकाधिकार, हार्लोट्स मतलब वेश्याएँ, बेगर्स मतलब भिखारी, और जेंटल फोक का मतलब होता है भले लोग, सामान्य लोग। तो it was the monopoly of harlots and beggars, उनके अनुसार यह वेश्याओं और भिखारियों का एकाधिकार था। मतलब दादी जी के अनुसार ये जो संगीत था ये वेश्याओं और भिखारियों के लिए था। And not meant for gentle folk, और ये भले लोगों के लिए नहीं था। She said nothing, वो बोली कुछ नहीं। But her silence mean disapproval. यहाँ पर डिसअप्रूवल मतलब नाराज़गी, अस्वीकृत, लेकिन उनकी शांत का मतलब उनकी नाराज़गी थी, उनकी अस्वीकृत थी। She rarely talked to me after that. Rarely का मतलब होता है कभी कभार, बहुत कम, मुश्किल से। उसके बाद वो मुझसे बहुत कम ही बोलती थी। When I went up to university, जब मैं विश्वविद्यालय गया, I was given a room of my own, मुझे एक अलग से कमरा दिया गया। The common link of friendship was snapped. Snapped मतलब होता है टूट जाना। तब हमारी मित्रता की जो लिंक थी वो टूट गई। My grandmother accepted her seclusion with resignation. यहाँ पर ध्यान रखेंगे, सेकुलिजन मतलब होता है एकांत और रिजिग्नेशन मतलब त्याग देना, त्याग पर देना या शांत से। तब मेरी दादी माँ ने अपने एकांत को सहस्र ही स्वीकार कर लिया, शांत से स्वीकार कर लिया। She rarely left her spinning wheel to talk to anyone. यहाँ पर जो वर्ड लिखा है स्पिनिंग व्हील, इसका मतलब होता है चरखा, सूत काटने वाला चरखा, बुनाई करने वाला चरखा। तो she she rarely left her spinning wheel to talk to anyone, वो किसी से भी बात करने के लिए अपने चरखे को बहुत ही कम छोड़ती थी। From sunrise to sunset she sat by her wheel spinning and reciting prayers. मतलब सूर्योदय से लेकर के सूर्यास्त तक वो अपने चरखे के पास बैठी रहती थी एंड रिसाइटिंग प्रेयर्स, और प्रार्थना गाया करती थी, भजन गाया करती थी। Only in the afternoon she relaxed for a while to feed the sparrows. केवल दोपहर के बाद, दोपहर में वह चिड़ियों को खिलाने के लिए थोड़ा सा रिलैक्स करती थी, आराम करती थी। While she sat in the veranda breaking the bread into little bits. यहाँ पर देखिए लिटिल बिट्स मतलब होता है छोटे छोटे टुकड़े। जब वो बरामदे में बैठ करके रोटी के छोटे छोटे टुकड़े करती थी, hundreds of little birds collected round her creating a veritable bedlam of chirpings. तब सैकड़ों चिड़िया उनके चारों ओर इकट्ठा हो जाती थी और ची ची करके, यहाँ पर जो वर्ड लिखा है चिर्पिंग, चिर्पिंग मतलब होता है ची ची करना और बेडलम मतलब हंगामा करना, पागल खाना बनाना। तो सैकड़ों चिड़िया जो थी उनके चारों इकट्ठा होकर के ची ची करके बिल्कुल पागल खाना बना देती थी या फिर हंगामा कर देती थी। Some came and perched on her legs, कुछ आती थी और उनके पैरों पर बैठती थी। अदर ऑन हर शोल्डर्स, कुछ उनके कंधों पर बैठती थी। Some even sat on her heads, और कुछ तो उनके सिर पर बैठ जाती थी। She smiled but never shooed them away. यहाँ पर सूड मतलब होता है भगाना। वह मुस्कुराती रहती थी, मुस्कुराती, लेकिन उनको कभी भी भगाती नहीं थी। It used to be the happiest half hour of the day for her. ये जो आधा घंटा था उनके लिए दिन का सबसे खुशी का समय था, मतलब इस आधे घंटे में वो सबसे खुश रहती थी। When I decided to go abroad for further studies, यहाँ पर ध्यान देंगे, अब्रॉड मतलब होता है विदेश। जब मैंने आगे की पढ़ाई के लिए विदेश जाने का फैसला किया, I was sure my grandmother would be upset. मैं इस बात से आश्वस्त था, मुझे विश्वास था कि मेरी दादी माँ थोड़ा परेशान हो जाएंगी। I would be away for five years, मतलब मुझे पाँच वर्ष बाहर रहना था। And at her age one could never tell, और उनकी उम्र के बारे में कोई कुछ भी नहीं कह सकता था। But my grandmother could, लेकिन मेरी माँ, दादी माँ को विश्वास था। She was not even sentimental. Sentimental मतलब होता है भावुक, भावुक मतलब वो भावुक भी नहीं हुई। She came to leave me at the railway station, वह मुझे छोड़ने के लिए रेलवे स्टेशन तक आई। But did not talk or show any emotion, लेकिन वो बोली कुछ नहीं और ना ही किसी प्रकार की कोई भावना दिखाई। Her lips moved in prayer, मतलब प्रार्थना में उनके लिप्स क्या थे, कोई हिलते थे, मतलब सिर्फ लिप्स हिल रहे थे, मतलब वो प्रार्थना बुदबुदा रही थी। Her mind was lost in prayer, और उनका जो मस्तिष्क था वो प्रार्थना में खोया हुआ था। Her fingers were busy telling the beads of her rosary. Rosary मतलब होता है माला। उनकी जो उंगलियां थी वो माला को फेरने में व्यस्त थी। Silently she kissed me for my forehead, धीरे से उन्होंने मेरे माथे को चूमा। And when I left I cherish the moist imprint as perhaps the last sign of physical contact between us. अब यहाँ पर देखिए, चेरिश मतलब होता है संभाल कर रखना, मॉइस्ट मतलब नम, गीला, इम्प्रिंट मतलब छाप होता है, परहैप्स मतलब शायद, साइन मतलब प्रतीक कह सकते हैं, फिजिकल कांटेक्ट मतलब शारीरिक संपर्क। अब यहाँ पर लेखक ये कह रहा है कि मैंने इस गीली छाप को हम दोनों के बीच शारीरिक संपर्क का लास्ट प्रतीक मतलब आखिरी प्रतीक समझ करके मैंने उसको संभाल करके रखा। यहाँ पर लेखक ये कह रहा है कि उनकी एज भी ज़्यादा हो चुकी थी और वो पाँच साल के लिए बाहर जा रहा था, तो उसने सोचा कि ये मेरा मतलब अंतिम मिलन है, हो सकता है कि मैं जब तक वापस आऊँ तब तक मेरी दादी माँ इस दुनिया से चली जाए। तो उसको बहुत ही कम विश्वास था कि मैं दोबारा मिल पाऊँगा, इसलिए जब उसके दादी माँ ने उसके माथे को चूमा तो उसने ये सोचा कि मेरा लास्ट शारीरिक संपर्क है, लास्ट बार है जो मतलब दादी माँ मुझे चूम रही है, अब शायद मैं उनको ना मिल पाऊँ। इस तरीके से आज के लिए इतना ही। अब इसके आगे का अगले वीडियो में देखेंगे। थैंक्स।